था कि हम शुरुआती रुझान में शुरुआती रुझान में क्योंकि शुरुआती रुझान डी एम और एस एस पी का है, एक घंटे डेढ़ घंटे दो घंटे का, लेकिन उसके बाद जो रुझान आएगा वो जनता का रुझान है, वो जनता तय कर रही है।
हम्म हम्म हम्म
जनता हमारे पक्ष में है, जनता हमारे पक्ष में है। और इन भारतीय जनता पार्टी को मैं निश्चित रूप से कह देना चाहता हूं कि सरकार समाजवादी पार्टी की बनने जा रही है।
हम्म
इनका सफाया Uttarakhand में भी हो रहा है, इनका गोवा में भी हो रहा है, इनका हर जगह से सफाया है।
दुबे साहब, दुबे साहब सुन रहे हैं संजीव जी क्या कह रहे हैं?
बिल्कुल मैं निश्चित बताता बताना चाहता हूं,
दुबे साहब
देखिए, मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी के मित्र को थोड़ा एक दो घंटे बाद तो सभी विषयों की जानकारी हो जाएगी। उनको इतना गुस्सा, नाराजगी करने की जरूरत
नाराजगी नहीं है,
इन तो खुश खुश होनी
नहीं है, क्योंकि लोकतंत्र में गुस्सा,
नाराजगी हम खुश हैं,
चाहिए, खुशी होनी चाहिए।
नाराजगी, दूसरे को दोषारोपण और उनको खास तौर से जो पदाधिकारी हैं, अधिकारी हैं, उन्होंने काम किया है।
हम खुश हैं।
अभी आप जब हॉस्पिटल में कोरोना आया तो आप लोग को वो हॉस्पिटल वाले कर्मचारी बुरे लगने लगे।
हम्म
अभी इलेक्शन में जिन लोगों ने अपना सब कुछ सर्वोच्च दिया, अधिकारियों ने बेहतर इलेक्शन चुनाव व्यवस्था कराई, तो वो आपको बुरे लगने मुझे लगता है मुझे लगता है कि कल को कल को कल को आप, आप आपके माता पिता आपको बुरे ना लगने लग जाएं, क्योंकि ये बुराई देखने की जो आदत है वो बढ़ जाती है।
हॉस्पिटल में तो आप लोगों ने ऑक्सीजन तक नहीं दी। आप हॉस्पिटल की बात करते हैं, आपने ऑक्सीजन तक नहीं दी। ऑक्सीजन क्यों नहीं दे पाए आप हॉस्पिटल को? आप हॉस्पिटल को ऑक्सीजन क्यों नहीं दे पाए, बताएं
दूसरा,
नहीं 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 दुबे साहब गलत, दुबे साहब गलत, पर्सनल टिप्पणी नहीं।
बताएं।
हाँ देखिए, अभी की स्थिति ये है कि अभी इलेक्शंस के सारे रिजल्ट आ रहे हैं और रिजल्ट से हम काफी आसान्वित हैं।
हम्म
uttar pradesh की जिस तरह जनता ने uttar pradesh के विकास के लिए, योगी जी को के लिए, यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी के लिए वोट दिया है, और ये पहले से इसलिए हम कह, कह सकते हैं कि आसान्वित है कि हमने वहाँ काम किया, हम काम के आधार पे वोट मांगने गए हैं। हमारे समाजवादी पार्टी के साथी हो या कांग्रेस के साथी हो, स्वीकार करें या ना करें, उन लोगों के लिए देखिए uttar pradesh या पूरे देश में परसेप्शन की पॉलिटिक्स होती है।
हम्म
परसेप्शन की पॉलिटिक्स में विपक्ष हमेशा कोशिश करता रहा है, या चाहे हम लोग भी विपक्ष में होते हैं कि सरकार बुरी है, सरकार काम नहीं कर रही है, और जनता तय करती है। तो जनता के नजर में अगर हम बुरे हैं तो बुरे हैं, अच्छे हैं तो अच्छे हैं। जनता अगर हमें अगर अच्छा मान रही होगी तभी तो हमें वोट दी होगी।
हम्म
समाजवादी पार्टी को अगर अच्छा मानेगी, जहां अच्छा मान रहे हो वहां भी उनके भी विधायक जीत रहे हैं। तो ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया, इसमें व्यक्ति विशेष और व्यक्तिगत होने की आवश्यकता नहीं है। मैं सिर्फ इतना कहूंगा, uttar pradesh हो, उत्तरांचल हो, जहाँ गोवा की भी बात है, आने वाले कुछ घंटों के बाद आप देखेंगे कि हर जगह से uttar pradesh में और Uttarakhand में और गोवा में हम जीतते हुए नजर आएंगे, बेहतर कर रहे हैं और सरकार भी बनाएंगे।
ठीक है, अभी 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 तो पोस्टल बैलेट पोस्टल बैलेट खुले हैं, अभी ई वी एम खुलने दीजिए, उसके बाद दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और इसी बीच बड़ी जानकारी जो है वो दर्शकों को हम बता देते हैं। लखनऊ नॉर्थ से बी जे पी के नीरज वोरा आगे चल रहे हैं और एस पी की पूजा शुक्ला पीछे चल रही हैं। लखनऊ नॉर्थ की मैं बात कर रही हूँ, संजीव जी आप भी सुनते रहिएगा, दुबे साहब आप भी। और लखनऊ की मलिहाबाद से बी जे पी की जया देवी आगे हैं और एस पी के सोनू कन्नौजिया पीछे चल रहे हैं। इसके अलावा लखनऊ पूर्वी से बी जे पी के आशुतोष टंडन आगे, समाजवादी के अनुराग भदौरिया पीछे चल रहे हैं। संजीव साहब, अनुराग भदौरिया पीछे चल रहे हैं, पीछे।
और लखनऊ की मोहनलालगंज से एस पी सुशीला सरोज आगे है, एक सीट पर आगे।
देखिए अभी हमने बताया था कि जो देखिए हमने अभी बताया था कि अभी तो डी एम और एस एस पी की वोट खुल रही है, जनता की वोट तो अब खुलनी शुरू होगी।
हम्म हम्म
और जनता तय कर चुकी थी पहले ही, जनता तब तय कर चुकी थी जब इन्होंने किसानों के ऊपर कीलें दागी थी, जनता ने तब तय कर लिया था।
हम्म
जनता ने तब तय कर लिया था जब इन्होंने छात्रों के ऊपर लाठियां बरसाई थी। जनता ने तब तय कर लिया था जब इन्होंने ऑक्सीजन नहीं दी। जनता ने तब तय कर लिया था जब लाशें गंगा में बह रही थी।
ज, जनता ने तो बहुत कुछ तय किया है संजीव जी, जनता ने बहुत कुछ तय किया है।
तो जनता पहले से पहले तय मन बना चुकी थी।
आप ये बताइए अनुराग भदौरिया क्यों पीछे चल रहे हैं?
अभी हमने बताया, अभी तो शुरुआती, ये अभी शुरुआती एक दो राउंड चला है।
हम्म अच्छा, तो सपा कछुए की कछुए की चाल चल रही है सपा, और खरगोश बीजेपी आगे आगे बढ़ता जा रहा है, खरगोश हो जाएगा बीच में, फिर कछुआ बाजी मार जाएगा।
अभी हमने, हमने हम पहले कह चुके हैं एक घंटा और बीत जाने दीजिए। हम बहुत अच्छी वोटों से, बहुत अच्छे मार्जिन से गठबंधन।
संजीव जी
देखिए आपकी ये आवाज दोबारा आने लगी है, ये डीप की आवाज हर बार आ जाती है, इसको जरा ठीक कराइए, फिर आवाज नहीं समझ में आती।
ठीक है संजीव जी, आप अपनी बात रखिए। संजीव जी आप अपनी बात रखिएगा, ये समस्या हम लगातार समाधान करने की कोशिश करें, आप अपनी बात रखिए। मैं ये कह रही हूँ आपसे कि क्या सपा कछुए की उससे चाल से आगे बढ़ रही है और बीजेपी खरगोश है कि खरगोश आगे सो जाएगा तेजी से और कछुआ पीछे पीछे धीरे धीरे चल के जीत हासिल कर लेगा?
देख देखिए अभी ये मैंने शुरू में ही कहा, ये शुरुआती रुझान है।
हम्म
अब जब ई वी एम खुलनी शुरू होगी तो समाजवादी पार्टी बहुत अच्छी बढ़त से आगे बढ़ रही बढ़ेगी, ऐसी हमें उम्मीद है।
हाँ
और जनता पे भरोसा है, जनता जनार्दन बड़ी है।
हम्म
ये भारतीय जनता पार्टी ने कोई काम ऐसा किया नहीं है कि जनता ने इन्हें स्वीकार किया होगा, जब जनता ने इन्हें इन्हें इन्हें, इन्हें नकारा है और उसका परिणाम बहुत अच्छा परिणाम आएगा।
हम्म
हम सरकार बनाएंगे, सरकार uttar pradesh में समाजवादी पार्टी और गठबंधन की बहुत अच्छी सरकार उत्तर प्रदेश में बनने जा रही है।
ठीक है,
हमरे
ये
ठीक है,
वो अभी वो है बैलेट का वो।
मैं आपको बिल्कुल विश्वास के साथ, ऐसी हमें आशा है और उम्मीद है जनता पे।
हम्म
और भारतीय जनता पार्टी केवल और केवल बातें बनाती है और बातें बनाने में ये लोग नंबर वन है, काम करने में ये सबसे पीछे है।
चलिए, हम्म
इन्होंने कहीं कोई काम नहीं किया। ये तो थोड़ी बहुत सीटें भी इनकी जो जीत जीतेंगे ये केवल इसलिए।
ठीक है, ठीक है संजीव जी, ठीक है, बहुत बहुत बढ़िया, आप सही कह रहे हैं। एक सौ तीस जो सीटें हैं वो खुल चुकी हैं जिसमें बीजेपी बढ़त बनाए हुए है, ये रुझान सामने आए हैं, पहला रुझान।
मैडम पहले तो ये आवाज ठीक कराइए, बिल्कुल क्लियर आपकी समझ में नहीं आ रही आवाज।
ठीक है संजीव जी, लखनऊ, ठीक है ठीक है ठीक है संजीव जी, लखनऊ में पोस्टल बैलेट के रुझान के मुताबिक नौ में से पांच पर बीजेपी और चार पर समाजवादी पार्टी आगे चल रही है।
ये आवाज इसको ठीक कराइए, ये कुछ प्रॉब्लम है।
आपका रुख करूंगी संजीव जी, उससे पहले बड़ी जानकारी दर्शकों को बता दूं, गोरखपुर में मतगणना टेबल के बाहर लगे बैरिकेटिंग के बाहर से मीडिया कर्मी हटा दिए गए हैं। मीडिया सेंटर से ये अपडेट देने के लिए अधिकारियों ने बात कही है।
और कहा है कि अगर यहां से कुछ भी दिखाएंगे तो मुकदमा दर्ज होगा। गोरखपुर से बड़ी जानकारी। वहीं एक बार फिर आपको बता दूं कि एक सौ तीस सीटों की हम बात करें तो पहले रुझान में बीजेपी आगे चल रही है। इसके अलावा फाजिल नगर से स्वामी प्रसाद आगे चल रहे हैं, घोसी से दारा सिंह चौहान आगे चल रहे हैं, मल्हनी से धनंजय सिंह पीछे चल रहे हैं, लालकुआं से हरीश रावत आगे चल रहे हैं, सरोजनी नगर से बीजेपी के राजेश्वर आगे, महाराजपुर से सतीश महाना आगे, वाराणसी के पिंडरा से कांग्रेस के अजय राय आगे, जसवंत नगर से शिवपाल यादव आगे चल रहे हैं। ये हॉट सीट है। करहल से अखिलेश यादव आगे, कन्नौज से बीजेपी के असीम अरुण आगे चल रहे हैं। तो पल पल का अपडेट लगातार News World India आप तक पहुंचा रहा है। कौन कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है। पोस्टल बैलेट की गिनती शुरू हो चुकी है। पोस्टल बैलेट की गिनती के आधार पर पहला रुझान जो सामने आया है, uttar pradesh में बीजेपी आगे चल रही है। इसके अलावा जो बड़े चेहरे हैं, फाजिलनगर से स्वामी प्रसाद मौर्य आगे चल रहे हैं, बीजेपी छोड़ सपा में शामिल हुए। घोसी से धारा सिंह चौहान आगे चल रहे हैं, मलनी से धनंजय सिंह पीछे चल रहे हैं और ये एक बड़ा चेहरा। इसके अलावा लालकुआं से हरीश रावत आगे चल रहे हैं। बड़ी खबर इस वक्त की सामने आ रही है। तो मेरठ से रिहान हमारे साथ जुड़ गए हैं, तमाम सहयोगी भी जुड़ गए हैं और बहुत ही खूबसूरत सी ये स्क्रीन हमें अभी नजर आ रही है। इसके अलावा शुभम भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। रिहान, मेरठ में किस तरह की तस्वीरें नजर आ रही है? पहला रुझान सामने आ चुका है, बीजेपी बढ़त बनाए हुए है।
अभी बढ़त बनाई हुई है शुरुआती रुझानों में, लेकिन अब देखना ही होगा कि अंतिम तक ये भाजपा इसी तरह बढ़त बनाएगी या फिर जो विपक्षी पार्टी है समाजवादी पार्टी, वो कहीं ना कहीं आगे भी जाती दिखाई दे रही है।
बिल्कुल रिहान और शुभम भी हमारे साथ बने हुए हैं। शुभम, कैसी तस्वीर है, कैसा माहौल, सुरक्षा व्यवस्था कैसी, पोस्टल बैलेट की गिनती शुरू हुई है, पहला रुझान सामने आया है, अब ई वी एम खुलने शुरू हो जाएंगे। शुभम, आवाज आ रही है? शुभम तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है। रिहान का हम रुख करेंगे। देखिए रिहान, अगर हम मेरठ की बात करें तो मेरठ की हस्तिनापुर से बीजेपी आगे चल रही है और मेरठ की आधी से ज्यादा सीटें ऐसी है जहां पर बीजेपी ने बढ़त बनाई हुई है। यानी कहा जा सकता है कि पश्चिम में जब सपा ये कह रही थी, जब मतदान हुआ था कि पश्चिम में कब्जा जो है इस बार सपा को होने जा रहा है, लेकिन आज अगर हम बात करें पोस्टल बैलेट जो खुले हैं उससे बीजेपी बढ़त बनाए हुए है।
रेहान, आवाज आ रही है मेरी? शायद रेहान तक भी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। तमाम और जो मेहमान हैं हमारे साथ बने हुए हैं। दुबे साहब, पहला रुझान सामने आ चुका है, पोस्टल बैलेट खुल चुके हैं, एक सौ तीस सीटों पर जो पोस्टल बैलेट की मतदान हुए थे वो खुले हैं। बीजेपी आगे चल रही है, लेकिन सपा कांटे की टक्कर दे रही है और जिस तरह से सपा तेजी दिखा रही है उससे ऐसा लग रहा है कि बीजेपी को पीछे छोड़ देगी।
नहीं, ऐसा नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी को पीछे छोड़ देगी।
जी बिल्कुल काजल, जिस तरीके से पोस्टल बैलेट में जो शुरुआती रुझान है।
वहां uttar pradesh की जनता के जो लोगों का मूड था,
दुबे साहब,
हाँ, तो देखिए जो वो लोग हैं कि ब-, हमेशा समाजवादी पार्टी के मित्र बोल रहे थे, हमेशा बुरा बुरा कह रहे हैं, जैसे मतदाता गलत हो, देश की संसद गलत हो, प्रधानमंत्री जी गलत हो, लोकतांत्रिक प्रक्रिया से चुनी हुई सरकार गलत हो, अ, हम लोग कृषि कानून उसको भी वो गलत ठहराते रहे, तीन सौ सत्तर हमने हटाया उसको भी गलत ठहराया, जी एस टी गलत है, मेक इन
हम्म
कृषि कानून जनता ने गलत ठहराया था,
India गलत था। अब वैक्सीनेशन सुनिए,
हम्म
आपने माफी मांगी थी देश से, देश से आपने माफी
वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन सुनिए ना, वैक्सीनेशन लेके आए, हाँ
संजीव जी क्या कह रहे हैं?
मांगी थी कृषि कानूनों पे, आपने माफी मांगी थी, हमने नहीं।
तो वैक्सीनेशन गलत है, राम मंदिर गलत था, घुसपैठियों को हटाने के लिए कानून बनाओ वो भी गलत था, राफेल गलत था।
आप लोगों ने कृषि कानूनों पे माफी मांगी थी, आप कृषि कानूनों का जिक्र कर रहे थे अभी।
तो ये जो नकारात्मक राजनीति है, कहिए ना दो मिनट समाजवादी पार्टी के मित्र अपने ब-, बारी पे बात करेंगे। हम लोग जहाँ बैठे हुए ना, थोड़ा सा वन साइडेड वॉल्यूम आ रहा है दोस्त, है ना, अ, तो एक ही बात कह पाएंगे।
सं, संजीव जी संजीव जी पहले सुन लीजिएगा फिर जवाब दीजिएगा।
तो ये जो ये जो हमने सोच रखी है कि सब कुछ गलत है, उसको जनता नकारेगी।
हम्म
और uttar pradesh में नकारात्मक राजनीति के लिए कोई जगह नहीं है, सकारात्मक राजनीति के लिए जगह है।
हम्म
सकारात्मक राजनीति से uttar pradesh में नई सरकार कभी नहीं बन सकती, वही सरकार बनेगी जो पूर्व में पांच साल काम किया है। और नए सरकार का जो सपना देख रहे हैं, मुंगेरी लाल के हसीन सपने, उनको भी देखने का अधिकार। और जनता जनार्दन है, जनता जो तय करेगी वो हम सबको हर स्वीकार है। लेकिन हम कह सकते हैं कि uttar pradesh में जो हमने काम किया, जिस तरह से हमारी कैंपेन रही, जनता में जो जागरूकता रही, जनता जिस तरह से बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, uttar pradesh की जनता के का आज दिन है और उनकी जीत होगी। और ये जीत सर्व लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए हम सबको स्वीकार होगी और इस ये जीत की असली हकदार ही जनता होगी।
ठीक है दुबे साहब, आगरा से एक प्रतिक्रिया सामने आई है।
हमारी काउंटिंग की प्रक्रिया आगरा में स्टार्ट हो गई है। पोस्टल बैलेट जो है सुबह आठ बजे से काउंटिंग स्टार्ट होनी है। हर जगह टेबल पर रख दिया गया है, काउंटिंग बस स्टार्ट होने वाली है। साढ़े आठ बजे से हमारी ई वी एम मशीन की गणना स्टार्ट होगी।
समस्त पांच जगह समय से साढ़े सात के आसपास ऑब्जर्वर्स की उपस्थिति में जितने एजेंट्स आए थे, जितने भी हमारे कंट्रोल रूम थे, उनको खोल लिया गया है और मतगणना क्रम प्रारंभ।
सुरक्षा की दृष्टि से सर क्या क्या इंतजाम किए गए हैं?
थ्री थ्री टायर सिक्योरिटी है, जो हमारे एजेंट्स आए हैं उस उनके साथ हमारी सेंट्रल फोर्सेज है, इसके बाद एक सिविल पुलिस है और जो गेट है वहाँ पे भी अलग से सिविल पुलिस का पहरा है और सौ मीटर दोनों साइड में उसके लिए अलग से सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया है। और जैसे भी हमारा काउंटिंग आगे बढ़ेगा, हर राउंड की सूचना पब्लिकली भी उपलब्ध उपलब्ध कराई जाएगी ताकि सूचनाएं सबको समय से मिलती रहे।
मतगणना के बाद सर किस तरह के इंतजाम रहेंगे, क्योंकि आज पहली बार ऐसा हो रहा है कि काउंटिंग तीन चार जगह पे हो रही है।
हर जगह हमारे पास सफिशिएंट फोर्स है, मजिस्ट्रेट की ड्यूटी लगाई गई है। जो भी उम्मीदवार होंगे, जो जीते हुए उम्मीदवार होंगे, उनको हम बैठा के उनके घर तक छोड़ देंगे। किसी प्रकार का जुलूस प्रतिबंध है, अतः उनको बताया भी गया है किसी प्रकार का जुलूस नहीं निकलेगी, बट हम लोग भी सतर्क हैं, हमारी पुलिस प्रशासन सतर्क है।
सामने आ रही है और News World India भी पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहा है। कौन आगे है, कौन पीछे है, कितने रुझान सामने आए हैं, ये तमाम चीजें जो है लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं। रेहान, कोई बड़ी खबर मेरठ से?
आगे चल रही है। अब देखना यही है कि अगर जो ई वी एम से जब वोटिंग खुलनी स्टार्ट होगी, जो ई वी एम में जनता ने अपना जो मत कैद किया हुआ है, अगर जब वो खुलेगा उसके बाद देखना यही होगा कि कब तक भाजपा बढ़त बनाती है, या फिर कहीं ना कहीं ये भी देखा जा सकता है कि जिस तरीके से जहाँ पे पश्चिम में उत्तर प्रदेश रालोद और इसका सपा का गठबंधन हुआ था, उसके बाद से जिस, जिस तरीके से सपोर्ट इनको मिल रहा था, अब यही देखना होगा कि ये सपोर्ट आखिर लगातार बना रहता है या फिर कहीं ना कहीं भाजपा आगे निकलती भी दिखाई दे सकती है।
हम्म संजीव जी, अब तो खुश हो जाइए, गुस्सा छोड़ दीजिए, अब तो बीजेपी को पछाड़ दिया पीछे आपने रुझानों में।
देखिए, हेलो
संजीव जी, आवाज आ रही है आपकी?
जी जी देखिए, सब मैं हम पहले से ही हम पहले बोल चुके हैं कि समाजवादी पार्टी और गठबंधन uttar pradesh में सरकार बनाने जा रहे हैं और अभी और एक घंटे बाद आप देखना कि ये लोग बहुत पीछे चले जाएंगे। जो ई वी एम की मशीन से जो वोटें खुलेंगी, अभी जो वोटें आएंगी वो जनता की वोटें आएंगी और एक घंटे के बाद ये इतना पीछे चले जाएंगे कि ये खुद ही गायब हो जाएंगे यहाँ से।
हम्म
तो हम पहले कह चुके हैं कि uttar pradesh में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने जा रही है, जनता की सरकार बनने जा रही है, जनता जनार्दन की सरकार बनने जा रही है।
हम्म हम्म देखिए संजीव जी, संजीव जी दो हज़ार बारह की हम बात करें या दो हज़ार सत्रह की हम बात करें तो दो हज़ार सत्रह में पहली बार यूपी के इतिहास में ऐसा हुआ था कि कोई पार्टी तीन सौ का आंकड़ा पार कर पाई थी।
जो बीजेपी वाले,
उस रिकॉर्ड को सपा तोड़ पाएगी आज। ऐतिहासिक था वो रिकॉर्ड जो बीजेपी ने बनाया था दो हज़ार सत्रह में। दो हज़ार बाईस में सपा तोड़ेगी वो रिकॉर्ड।
बिल्कुल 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 रिकॉर्ड रिकॉर्ड टूटेगा।
हम्म
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये ये वोट, ये सीटें जो हैं लगभग ढाई सौ से ऊपर जाएंगी, ढाई सौ से ऊपर सीटें हमारी जाएंगी, ढाई सौ से सीटें जाएंगी।
ढाई सौ से ऊपर, फिर तो रिकॉर्ड कैसे टूटेगा? रिकॉर्ड कैसे टूटेगा?
हमारी दो सौ पच्चीस चौबीस सीटें थी पहले दो हज़ार बारह में।
हम्म ना, मैं आपका रिकॉर्ड की बात नहीं कर रही हूं, मैं दो हज़ार सत्रह में जो भाजपा ने रिकॉर्ड कायम किया था ऐतिहासिक, यूपी में पहली बार हुआ था कि कोई पार्टी इतनी ज्यादा संख्या के साथ जीती थी, uttar pradesh का ऐतिहासिक दिन था वो।
आपकी आपकी आवाज थोड़ा कम आती है, थोड़ा सा ये आपकी सिस्टम खराब चल रहा है। आ, तो वो रिकॉर्ड देखो, जनता है अभी एक घंटे
आप बोलते रहिए, आपकी आवाज मुझ तक।
देखिए, ये जनता है, जनता तय करने जा रही है।
संजीव जी, संजीव जी, सिस्टम सिस्टम किसका खराब है वो तो खैर दुनिया देख रही है और देश देख रहा है, पूरा uttar pradesh देख रहा है।
जी
हमारा सिस्टम तो बिल्कुल ठीक है। आप ये बताइए कि आप रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं या नहीं, पहले ये बताइए।
नहीं नहीं देखिए, मैंने ये नहीं कहा, आप कुछ आवाज डीप की अब नहीं आ रही, पहले डीप की आवाज आती थी तो इसलिए डबल आवाज चल रही थी।
अरे आज तो खुशी का दिन है, आज खुशी का दिन है, उसे इग्नोर करिए ना, आप अपनी बात रखते रहिए बस।
देखिए, समाजवादी पार्टी की हमने कह दिया कि बिल्कुल हम आश्वस्त हैं और जनता के ऊपर हमें भरोसा है। uttar pradesh में अच्छी सरकार समाजवादी और गठबंधन की बनने जा रही है और दो हज़ार तेईस आते आते इनकी सरकार केंद्र में भी गिर जाएगी, केंद्र की भी चली जाएगी।
हम्म अच्छा, तो दो हज़ार चौबीस की भी भविष्यवाणी समाजवादी पार्टी ने कर ली है,
चौबीस से पहले, चौबीस से पहले इनकी सरकार गिर जाएगी,
चौबीस से पहले गिर जाएगी।
चौबीस से पहले ही गिर जाएगी इनकी। इनमें भगदड़ मचेगी अभी, अभी इनमें भगदड़ मचेगी क्योंकि काम नहीं किया ना इन लोगों ने।
अच्छा, तो फिर संजीव जी, संजीव जी आपको मैं लोगों की भविष्यवाणी, जन्म कुंडली, राशि देखने के लिए भी बिठा लूं?
भविष्यवाणी नहीं, जनता पे विश्वास है हमें, ऐसा जनता पे विश्वास है और जनता जनार्दन पे विश्वास है, क्योंकि जब ये लोग, जब जनता को जरूरत थी तब ये लोग नींद की गोली खा के सोए हुए थे।
संजीव जी। हम्म अच्छा,
भारतीय जनता पार्टी के लोग नींद की गोली खा के सोए हुए थे। जब ऑक्सीजन की इस देश को जरूरत थी तो ऑक्सीजन के लिए त्राही त्राही मची हुई थी, लोग अपने मुंह से ऑक्सीजन दे रहे थे अपने परिवार वालों को, वो जनता भूली नहीं है।
और समाजवादी पार्टी तो दंगे करा रही थी, समाजवादी पार्टी तो दंगे करा रही थी। अब आवाज नहीं आएगी ना संजीव जी, अब आवाज नहीं आएगी आपको।
इन्होंने किसानों के ऊपर गोलियां चलवाई, किसानों के ऊपर पानियों की बौछार डलवाई, कीले ठुकवाई, और छात्रों ने अगर अपना अधिकार मांगा तो छात्रों और नौजवानों के ऊपर इन्होंने लाठी होटलों से निकाल निकाल के मारे।
हम्म मुजफ्फरनगर से पलायन की पलायन करवा दिए, मुजफ्फरनगर से लोगों के पलायन करवा दिए, घरों को आग झुलसा दिया, आग में झोंक दिया।
और दूसरा मैं आपको बता दूं, देखिए दूसरा मैं बता दूं आपको कि आप, दूसरा मैं आपको बता दूं, आप मैं दूसरा मैं आपको बता दूं, आप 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 ऐसी एक इन्होंने व्यवस्था बनाई कि आप, मेरी आवाज आ रही है?
संजीव जी आवाज नहीं आ रही मेरी? हम्म बिल्कुल आ रही है आपके पास, मेरी आवाज शायद आपको नहीं आ रही है क्योंकि मैं कुछ कुछ फैक्ट बोल रही हूँ, कुछ सच बोल रही हूँ।
ऐसी एक व्यवस्था uttar pradesh में ऐसा माहौल इन्होंने क्रिएट किया ऐसा माहौल क्रिएट किया भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कि आप होटल के अंदर भी नहीं सुरक्षित हो, वहां से आप पुलिस, आप सो रहे होगे, पुलिस जाएगी आपका एनकाउंटर कर देगी।
हम्म अच्छा, और दो हज़ार सत्रह में तो लोग अपने घर में ही सुरक्षित नहीं थे।
इस तरीके का माहौल किया, चीरहरण इन्होंने किया।
दो हज़ार सत्रह से पहले तो लोग अपने घरों में सुरक्षित नहीं थे, वो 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 भी देखा है ना हम जनता ने संजीव जी, जब दो हज़ार सत्रह से पहले लोग अपने घर में भी सुरक्षित नहीं थे,
ये महाभारत के वो पाखंडी लोग हैं, ये ये महाभारत के वो ये महाभारत के वो पाखंडी लोग हैं जिन्होंने चीरहरण किया, जिन्होंने चीरहरण किया।
जनता ने सजा तो दे दी आपको। हम्म
ये पाखंडी लोग हैं, ये लोग हैं वो, यही लोग हैं वो।
अच्छा,
uttar pradesh के अंदर चुनाव में चीरहरण तक किया इन्होंने।
एक एक मिनट संजीव जी, एक मिनट संजीव जी, एक मिनट, एक कमेंट पहले यहाँ मैं जायसवाल साहब से लूंगी, फिर दुबे साहब के पास जाऊंगी और आपकी बात का जवाब दुबे साहब से लूंगी। जायसवाल साहब दो सीटों से ही संतुष्टि करके बैठे हैं, उम्मीद है बहुत ज्यादा। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आप दो सीटों में ही खुशी मना रहे हैं, आराम से बैठ गए हैं।
लड़ाई आगे बहुत लड़ाई है।
हम्म
अभी तो आप बैलेट की लड़ाई देख रहे हैं, पेटी खुलेगा तब पता चलेगा कि किसका क्या।
हम्म अब ई वी एम पर तो ई वी एम पर तो कॉपीराइट सपा कह रही है कि ई वी एम पर तो हमारा कॉपीराइट है, हमें जनता ने वोट दिया है, तो फिर कांग्रेस को कैसे वोट मिल जाएगा ई वी एम से?
नहीं नहीं तो ई वी एम पर सपा कह रही है, लेकिन uttar pradesh में परिवर्तन का लहर है, परिवर्तन होगा।
हम्म
ये अभी शुरुआत आप देखे होंगे कि तमाम हर समय ही होता है, बैलेट का शुरुआत में जो पार्टी सबसे आगे जाता है वो धीरे से खसकना शुरू हो जाता है,
हम्म हम्म अच्छा, चलिए देखेंगे, वो भी देखेंगे।
खसकना शुरू हो जाता है। हमेशा के समय ऐसा हुआ है, जो पहले वो जंप मारता है फिर धीरे धीरे वो नीचे आ जाता है, और जो धीमी गति से चल के आगे बढ़ता है वो दिखता है।
ठीक है, हम्म ठीक है, ठीक है।
और आने वाले समय में ये पांचों राज्यों का रिजल्ट अनुकूल और जनता के हित में होने जा रहा है।
हम्म हम्म
और जनता तय कर चुका है कि मोदी और uttar pradesh से योगी का वापसी, एक चल सन्यासी मंदिर में और एक गुजरात वापस जाएंगे, ये जनता निश्चित कर चुका है।
हम्म हम्म ठीक है।
क्योंकि यह देश गुजरात मॉडल पर जिस तरह से भ्रमित होकर देश के आवाम, अर्थव्यवस्था, युवाओं, बेरोजगारी का कहर, जिस तरह से किसानों पर अत्याचार, ये देश का जनता देख चुका है।
हम्म
और चाहे जितना प्रोपेगेंडा, जितना प्रचार प्रसार कर ले, ये प्रचार मंत्री, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री हो गए, अपना परिधान मंत्री, प्रचार मंत्री, ऐसा देश का कोई प्रधानमंत्री नहीं रहा होगा कि पग पग पर अपना भाषा बदले, पग पग पर अपना ड्रेस बदले और देश की उन्नति और देश के विकास की बात नहीं, खाली प्रोपेगेंडा करे।
हम्म अच्छा, चलिए ठीक है, ठीक है। जायसवाल साहब हमारे सहयोगी हमारे सहयोगी भी जुड़ गए हैं, हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं लखनऊ से।
अब जनता निर्णय ले चुकी।
हिमांशु, लखनऊ की कैसी स्थिति? अनुराग भदौरिया पीछे चल रहे हैं, ऐसी जानकारी मिली थी। हिमांशु, हिमांशु, आवाज आ रही है मेरी?
हेलो, बिल्कुल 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 आपको बता दें अभी तक अनुराग भदौरिया जी पीछे चल रहे हैं।
हिमांशु, लखनऊ की कैसी स्थिति बनी हुई है बताइए जरा।
पूर्वी बिल्कुल हम इस समय खड़े हैं जहां पे मतदान चालू, मतगणना चालू हो चुकी है पोस्टर पर, जिसमें नौ विधानसभा में से पांच विधानसभा पर बीजेपी की बढ़त दिख रही, वहीं चार विधानसभा पर सपा का जलवा अभी भी कायम है।
हम्म हम्म
वहीं अगर लखनऊ उत्तर की बात करें, लखनऊ उत्तर से बीजेपी से नीरज वोरा आगे चल रहे हैं, वहीं समाजवादी पार्टी से पूजा शुक्ला पीछे चल रही है। वहीं अगर कैंट विधानसभा से बात की जाए तो ब्रजेश पाठक भारतीय जनता पार्टी से आगे चल रहे हैं।
हम्म
वहीं अगर पूर्वी विधानसभा की बात की जाए, पूर्वी विधानसभा से गोपाल टंडन जी आगे चल रहे हैं, वहीं अनुराग भदौरिया सपा से जो है वो पीछे चल रहे हैं।
हम्म इसके अलावा कोई बड़ी जानकारी?
वहीं अगर मलिहाबाद विधानसभा की बात,
इसके अलावा कोई बड़ी जानकारी हिमांशु?
बिल्कुल बड़ी जानकारी यह है कि अभी तक पोस्टल बैलेट से नौ में से पांच विधानसभा भारतीय जनता पार्टी जीत दिखा रही है, वहीं चार पर सपा का दबदबा अभी भी कायम है।
हम्म
देखने की बात होगी अभी काउंट करना शुरू हुई, इसके पहले कौन विजय।
ठीक है हिमांशु, रिहान भी हमारे साथ बने हुए हैं मेरठ से। रिहान, मेरठ में किस तरह की तस्वीर? तो रिहान तक मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, चलिए उनसे दोबारा संपर्क साधेंगे। दुबे साहब हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। दुबे साहब, कांग्रेस संतुष्ट है दो से, बीजेपी कह रही थी कि हम तीन सौ पार का तीन सौ का आंकड़ा जो है वो पार करेंगे, लेकिन बीच में तीन सौ का जो नारा है वो बंद हो गया। लेकिन जैसे ही एग्जिट पोल सामने आई और बीजेपी को बढ़त मिली तो एक बार फिर से बीजेपी जोश में आ गई और कहने लगी कि हम तो जीत रहे हैं।
नहीं देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है और इसमें कोई दो राय नहीं है uttar pradesh के अंदर।
हम्म
और दूसरी बड़ी बात, समाजवादी पार्टी के मित्र कुछ भी कहें, जैसे ही उनकी जहां जहां सीटें आई हैं वहां वो डी एम और एस डी एम पे आरोप नहीं लगा रहे हैं कि डी एम एस डी एम ने उनको वोट करवा दिया, क्योंकि ये क्या होता है कि हम लोग हार को जीत में और जीत को हार में, तो जनता कंफ्यूज हो जाती है।
हम्म
इन लोगों ने यही किया, वोट बैंक के लिए uttar pradesh के अंदर जनता को कंफ्यूज करने की कोशिश करी। कांग्रेस भी एक ही है, सपा भी एक ही है, बसपा भी एक ही है। इनका एक ही मकसद था किसी तरह राष्ट्रवादी सरकार नहीं आने दी जाए, और उस मकसद को जनता ने पूरा नहीं होने दिया। अभी भी इनको गुस्सा है, तो अब वो गुस्सा अधिकारियों पे, पदाधिकारियों पे, बेहतर व्यवस्था कैसे बने uttar pradesh में, लोग कैसे दुखी रहे।
हम्म
इन्होंने आरोप लगा दिया कि होटल होटल में ही कोई सुरक्षित नहीं रह सकता। होटल इंडस्ट्री कितनी बड़ी है uttar pradesh के अंदर, आप कैसे इस तरह का बयान दे सकते हैं सुलझे हुए राजनीति में? तो हमें समझने की आवश्यकता है कि हम कोई भी काम करें, हम सबके काम से, अच्छे काम से हमारा राष्ट्र प्रभावित होता है।
हम्म
और आज लोकतंत्र के विजय का दिवस है। हमारी जो लोकतांत्रिक uttar pradesh में या पूरे देश में व्यवस्था वो ये है कि जो जीतेगा वो सरकार बनाएगा।
ठीक है। हम्म
अगर जनता ने जिसको वोट दिया वो जीतेगा, सरकार बनेगी। हमारे यहाँ तो ये है नहीं ना कि हम गर्दन किसी का उड़ा देंगे, हमें पसंद नहीं है गाली भी दें, ठीक है, हम उसको गोली मार लेंगे, तो ऐसी अब नहीं है।
हम्म
देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था काफी मजबूत है, सशक्त है और कुछ इंतजार कर लें। वो सही कह रहे हैं समाजवादी पार्टी के बाद मित्र, कुछ इंतजार कर लें, उसके बाद समाजवादी पार्टी के लोग स्वतः ही टेलीविजन चैनल भी छोड़ के चले जाएंगे।
हम्म बिल्कुल, और इंतजार है, इंतजार बेसब्री से है। आ, मैं यहाँ आपको यही रोक रही हूँ, कुछ प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं वो जरा हम दर्शकों को सुना देते हैं।
हमारी काउंटिंग की प्रक्रिया आगरा में स्टार्ट हो गई है। पोस्टल बैलेट जो है सुबह आठ बजे से काउंटिंग स्टार्ट होनी है। हर जगह टेबल पर रख दिया गया है, काउंटिंग बस स्टार्ट होने वाली है। साढ़े आठ बजे से हमारी ई वी एम मशीन की गणना स्टार्ट होगी। समस्त पांच जगह समय से साढ़े सात के आसपास ऑब्जर्वर्स की उपस्थिति में जितने एजेंट्स आए थे, जितने भी हमारे कंट्रोल रूम थे, उनको खोल लिया गया है और मतगणना क्रम प्रारंभ।
सुरक्षा की दृष्टि से सर क्या क्या इंतजाम किए गए हैं?
थ्री थ्री टायर सिक्योरिटी है, जो हमारे एजेंट्स आए हैं उस उनके साथ हमारी सेंट्रल फोर्सेज है, इसके बाद एक सिविल पुलिस है और जो गेट है वहाँ पे भी अलग से सिविल पुलिस का पहरा है और सौ मीटर दोनों साइड में उसके लिए अलग से सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया है। और जैसे भी हमारा काउंटिंग आगे बढ़ेगा, हर राउंड की सूचना पब्लिकली भी उपलब्ध उपलब्ध कराई जाएगी ताकि सूचनाएं सबको समय से मिलती रहे।
मतगणना के बाद सर किस तरह के इंतजाम रहेंगे, क्योंकि आज पहली बार ऐसा हो रहा है कि काउंटिंग तीन चार जगह पे हो रही है।
हर जगह हमारे पास सफिशिएंट फोर्स है, मजिस्ट्रेट की ड्यूटी लगाई गई है। जो भी उम्मीदवार होंगे, जो जीते हुए उम्मीदवार होंगे, उनको हम बैठा के उनके घर तक छोड़ देंगे। किसी प्रकार का जुलूस प्रतिबंध है, अतः उनको बताया भी गया है किसी प्रकार का जुलूस नहीं निकलेंगे, बट हम लोग भी सतर्क हैं, हमारी पुलिस प्रशासन सतर्क है।
दाऊजी महाराज के चरणों में प्रणाम करते हुए मैं धन्यवाद और आभार व्यक्त करना चाहती हूँ भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का, भारतीय जनता पार्टी के तमाम कार्यकर्ताओं और नेताओं का, पदाधिकारियों का, हाथरस विधानसभा की समस्त जनता का, जिन्होंने इतना ढेरों आशीर्वाद, शुभकामनाएं, शुभाशीष मुझे दी है। मैं कोई शब्द ऐसा नहीं है जिससे मैं धन्यवाद और आभार व्यक्त कर सकूं। और आज क्योंकि मतगणना स्थल पर मैं आ गई हूँ, बिहारी जी से प्रार्थना करती हूँ, दंडवत करती हूँ और ये आ, मांग करती हूँ कि आज मुझे विजय श्री का आशीर्वाद दें ताकि मैं यहाँ हाथरस विधानसभा में काम कर सकूँ, जनहित में, लोकहित में चलने वाली सरकार का एक अंग बन सकूँ। और मैं समझती हूँ कि बिहारी जी और दाऊ जी महाराज की स्थली पर, इस पवित्र और पावन स्थली पर काम करने का मौका मुझे मिले।
मैं पूर्णतः आश्वस्त हूँ, क्योंकि जनता ने जिस ढंग से मतदान किया है उसको लेकर मैं ये कह सकता हूँ कि निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के रूप में सदर विधानसभा से रामरतन।
कर रही है। और यहाँ सरधना का मैं तो कुछ कहना ही नहीं, आपको पता है यहाँ कम से कम पच्चीस हज़ार से जीत होगी।
आज हनुमान जी का आशीर्वाद लेकर आए हैं
बिल्कुल तिलक लगा है हनुमान जी का।
और क्या करेंगे हनुमान जी, संकट हर लेंगे सर?
ये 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 सौभाग्य दूसरों को नहीं मिल सकता क्योंकि वे हनुमान मंदिर जा ही नहीं सकते।
संगीत जी, आप अपनी जीत के लिए कितना हैट्रिक मारने के लिए कितना तैयार?
हैट्रिक मारने के लिए कितना
आप बताओ आप कितने आश्वस्त हैं?
नहीं, आप बताइए।
मैं हंड्रेड परसेंट आश्वस्त हूँ, हैट्रिक हंड्रेड परसेंट लग रही है।
हैट्रिक लग रही है?
लोकतंत्र का महापर्व है। परसों से कुछ राजनीतिक दल आशंकाओं में यहाँ मंडी पर आए थे और वो मंडी की निगरानी कर रहे थे। भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों के अनुसार जिस दिन से हम लोगों ने यहाँ ई वी एम पोल की है, जितने भी कैंडिडेट थे उनके प्रतिनिधियों को हमने अलाउ किया हुआ था, वो अंदर रह करके सारे स्ट्रांग रूम की निगरानी कर रहे थे। जागरूक होना, सतर्क होना एक अच्छी बात है। आज मतगणना अभी आठ बजे से प्रारंभ होगी। सात विधानसभाओं की मतगणना यहाँ मंडी परिसर में होंगी। अंदर हाल में सी पी एम एफ की तैनाती की गई है, उसके बाहर पर्याप्त पुलिस बल तैनात किया गया है। हमने सभी राजनीतिक दलों के जो अध्यक्ष हैं, जो कंटेस्टिंग कैंडिडेट हैं, उनके साथ बैठ करके संवाद किया है। भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों को उनको भलीभांति अवगत करा दिया गया है। उनको ये भी बता दिया गया है कि जीतने के बाद कोई जुलूस नहीं निकलना है, कोविड के गाइडलाइंस का पालन किया जाना है और सब लोगों ने हम लोगों को आश्वस्त किया है कि जो कानून सम्मत, विधि सम्मत हम वो कार्य करेंगे।
मतगणना को लेके सुरक्षा व्यवस्था बहुत ही पुख्ता है और जैसा आपने देखा और हम लोगों ने भी अभी जायज़ा लिया है, थ्री टायर की सिक्योरिटी व्यवस्था बनाई गई है। आउटर कॉर्डन पे ही अनऑथराइज लोगों को रोक दिया जा रहा है और वहाँ से केवल जो जिनकी फ़ोटो I D बनी हुई है उन्हीं को अलाउ हम लोग कर रहे हैं। और अभी आठ बज गए हैं और सकुशल हमारे यहाँ पे मतगणना का कार्य शुरू हो गया है। हर विधानसभा के लिए अलग अलग हॉल बने हैं और हर विधानसभा में चौदह चौदह टेबल बने हैं। केवल सदर की जो विधानसभा है जौनपुर की, उसमें इक्कीस टेबल हैं। तो साढ़े आठ बजे तक ये पोस्टल बैलेट की काउंटिंग होगी और साढ़े आठ बजे के बाद से फिर ई वी एम की काउंटिंग शुरू होगी। सारे प्रेक्षकगण मौजूद हैं, सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के एजेंट भी अपने अपनी जगह ले चुके हैं और सकुशल मतगणना का कार्य शुरू हो चुका है।
कल शाम को जिस तरह से उपद्रव हुआ था, आज उससे निपटने के लिए क्या कर रहे हैं?
कुल हर हर टेबल पे counting supervisor, micro observer, counting assistant इस तरह से हम लोगों ने लगाए हैं। और पोस्टल बैलेट के लिए भी हर विधानसभा में तीन टेबल, चार टेबल जैसी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से लगी है। रिजर्व में भी दस परसेंट कार्मिक हमारे पास हैं, तो कार्मिक की कोई समस्या नहीं है। जहाँ तक कानून व्यवस्था का प्रश्न है, पूरी सख्ती के साथ, और जैसा आपने अभी बाहर भी देखा होगा, कोई भी अनऑथराइज आदमी आज कैंपस के आसपास या कहीं पे भी दिख नहीं रहा है। जनपद में धारा एक सौ चौवालीस लगी हुई है और उसका पूरा सख्ती से अनुपालन कराया जा रहा है। केवल ऑथराइज लोगों को ही हम लोग अलाउ कर रहे हैं। नॉर्मल ट्रैफिक को भी डाइवर्ट किया जा चुका है जिससे कि अनावश्यक भीड़ भाड़ ना हो।
कितने सी सी टी वी लगाए गए सर?
सी सी टी वी जो मानक है आयोग का, उसके हिसाब से हर जगह पे पहले भी स्ट्रांग रूम जो थे वो अंडर सी सी टी वी surveillance थे। और इसके अलावा जो हमारे जितने भी काउंटिंग हॉल्स हैं हर जगह पे सी सी टी वी कैमरा, वीडियोग्राफर ये सब लगाए गए हैं, सबकी रिकॉर्डिंग।
तो सुबह से नॉन स्टॉप लगातार News World India की ये कवरेज जारी है। पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। सुबह से नॉन स्टॉप आखिरकार कहां क्या तस्वीर बनती हुई दिखाई दे रही है। रुझानों में दावे किए जा रहे हैं, लेकिन लेकिन एक बड़ा लेकिन जिसका मैं जिक्र अभी करने जा रहा हूं पूरी जिम्मेदारी के साथ, कि यह रुझान सिर्फ और सिर्फ अभी हवा में तीर हैं, हवा में तीर हैं। इसका एक बहुत बड़ा उदाहरण कई जिलों में पोस्टल बैलेट्स सोलह सोलह हजार, पंद्रह हजार, ग्यारह हजार हैं। पहले पोस्टल बैलेट्स की गिनती होगी और फिर उसके बाद गिनती असली शुरू होगी। और इसके साथ साथ एक बड़ी बात और, जहां पोस्टल बैलेट्स का जिक्र किया जा रहा है, रुझानों में दावे किए जा रहे हैं कि ये तस्वीर, वो तस्वीर, ये तस्वीर, असली तस्वीर लगभग ग्यारह बजे के आसपास आना शुरू होगी। ये अभी धुंधली तस्वीर है, मैं इसे धुंधला भी नहीं मानूंगा। ये अभी सिर्फ दावे हैं, हवा में तीर छोड़े जा रहे हैं। इसका एक बहुत बड़ा उदाहरण मेरे तमाम सहयोगी ग्राउंड जीरो से लगातार सुबह से नॉन स्टॉप आप तक कवरेज पहुंचा रहे हैं। एक सबसे बड़ा उदाहरण मैं आपको देने जा रहा हूं। मेरे साथ मेरे सहयोगी सुभाष गौड़ इस वक्त जुड़ चुके हैं और सुभाष ग्राउंड जीरो पर मौजूद है। सुभाष, दावे किए जा रहे हैं बीजेपी को इतनी रुझान में, कांग्रेस को इतनी रुझान में, जितना मैं Uttarakhand को समझ पाया अभी तो पोस्टल बैलेट्स की गिनती भी नहीं हुई होगी। तो जरा मुझे यह समझाओ भाई, ये कौन से रुझान चल रहे हैं, कौन से रुझान है ये Uttarakhand में?
बिल्कुल, ये ये बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अभी तक पोस्टल बैलेट की गिनती चल रही है और जहां पोस्टल बैलेट की संख्या कम थी वहां ई वी एम पर जरूर गिनती शुरू हो चुकी है। लेकिन जिस तरीके से रुझान आ रहे हैं कि बीजेपी आगे चल रही है, कोई दिखा रहा है कांग्रेस आगे चल रही है, लेकिन क्योंकि अभी तक पोस्टल बैलेट की गिनती पूरी नहीं हो पाई तो रुझान का कहना साफ नहीं होगा। लेकिन जिन सीटों पर पोस्टल बैलेट की संख्या कम थी उनका जरूर ये कहा जा सकता है कि पोस्टल बैलेट में कौन आगे निकल गया, वो रुझान धीरे धीरे आना शुरू हो रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से अभी तक दिखाया जा रहा था कि बीजेपी इतने वोटों से आगे या फिर कांग्रेस इतने वोटों से आगे, वो चीज अभी स्थिति साफ नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि पोस्टल बैलेट जिन क्षेत्रों में पूरे हो चुके, गिनती पूरी हो चुकी है, उसके बाद उनकी गिनती की जा रही है और फिर ई वी एम पर बढ़ा जा रहा है। लेकिन पोस्टल बैलेट में जो आगे है उसकी संख्या जरूर बताई जा रही है। हालांकि अगर मैं राजधानी देहरादून की दस सीटों की बात करूं Uttarakhand में, तो दस सीटों में से लगभग तीन ऐसी सीटें जिनमें पोस्टल बैलेट की गिनती पूरी हो चुकी है।
हम्म
और अब मैं ये बता सकता हूं कि कौन आगे और कौन पीछे है, क्योंकि पोस्टल बैलेट के बाद वो ई वी एम पे जा चुके हैं।
आ गए मान साहब।
अगर सबसे खा अगर सबसे खास बात करें तो
एक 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 मिनट सुभाष, सुभाष एक मिनट। ये सुबह की तस्वीरें हैं, भगवंत मान की आप तस्वीरें देख रहे हैं गुरुद्वारे में माथा टेकते हुए। ये पहली बार ऐसा हुआ कि मीडिया को देखकर भगवंत मान ने कोई टिप्पणी नहीं की। और पंजाब में उम्मीद है उन्हें कि इस बार आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी। और जो आम आदमी पार्टी का फेवरेट कलर है ब्लू और व्हाइट, उससे पूरा का पूरा जो कार्यालय सजा दिया गया। सुभाष अपनी बात कंप्लीट करिए। सुभाष।
सुभाष, मेरी आवाज आ रही है आपको? सुभाष, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? सुभाष डिस्कनेक्ट हो गए, लेकिन मैं अपने मेहमानों की तरफ रुख करूंगा। हमारे साथ ए के मिश्रा भी जुड़ गए हैं, राजनीतिक पंडित हैं, राजनीतिक विशेषज्ञ के रूप में। साथ साथ दयाराम भार्गव जुड़ गए हैं सोलदेव भारतीय समाज पार्टी से। साथ ही साथ हमारे साथ शान खान जुड़ गए हैं कांग्रेस से। और ये लगातार तस्वीरें, जो दिलचस्प तस्वीरें आज दिन भर की आ रही हैं, वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। भगवंत मान की तस्वीरें आप देख रहे हैं, गुरुद्वारे में माथा टेकने के लिए पहुंचे थे। और आज उम्मीद है आम आदमी पार्टी को कि पंजाब का किला फतेह कर लिया जाएगा, लेकिन अभी तस्वीर पिक्चर बाकी है। सुभाष मेरे साथ, मेरे सहयोगी ग्राउंड जीरो से जुड़ा है। सुभाष, एक बार फिर से मैं आपके पास आना चाहूंगा। ये पोस्टल बैलेट्स और Uttarakhand बहुत पुराना नाता है। मैं फिर से कह रहा हूं, जिम्मेदारी के साथ News World India कह रहा है कि अभी तस्वीर बिल्कुल साफ नहीं हुई है, ये रुझान भी नहीं है, मैं इसे रुझान भी नहीं मानता। ग्राउंड जीरो से आपके पास क्या तस्वीर आ रही है देहरादून से?
जी बिल्कुल, मैं कह सकता हूँ ये रुझान भी नहीं है, ये केवल अपनी इच्छा के अनुसार सभी चैनल चला रहे हैं, क्योंकि जब तक ईवीएम, ईवीएम पर नहीं पहुंचते हैं, पोलर पोस्टल बैलेट की गिनती पूरी नहीं होती, तब तक रुझान कहना भी साफ नहीं होगा।
हम्म
लेकिन जिन क्षेत्रों में पोस्टल बैलेट की संख्या कम है, वो, वो ईवीएम के अब ये कहा सकता है गिनती शुरू हो चुकी है, तो वहां पोस्टल बैलेट के रिजल्ट जरूर निकल गए हैं कि आखिरकार पोस्टल बैलेट में किसने बाजी मारी, कौन कितनी आ, ये कहा जा सकता है कि वोटों से आगे है, तब गिना जा सकता है। हालांकि राजधानी देहरादून की दस विधानसभाओं में से तीन ऐसी विधानसभाएं हैं जिसकी पोस्टल बैलेट की गिनती पूरी हो चुकी है और उसमें मैं आपको जरूर बता सकता हूं कि
बड़ी खबर, बड़ी खबर, बड़ी खबर कौशाम्बी से। सुभाष, एक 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 मिनट, बड़ी खबर कौशाम्बी से डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य पीछे चल रहे हैं। ये बड़ी खबर, समाजवादी पार्टी की पल्लवी पटेल केशव मौर्य से आगे चल रही है पोस्टल बैलेट की गिनती में, पल्लवी आगे चल रही हैं। ये एक बड़ी खबर आ रही है पोस्टल बैलेट जिसका मैं जिक्र कर रहा था। दयाराम भार्गव, मैं आपके पास आना चाहूंगा। जनाब, मैं कह रहा हूं ये अभी तो रुझान है, हवा में तीर मारे जा रहे हैं। इतने उदास क्यों हो मेरे भाई? क्यों क्यों इतना उदास हो?
नहीं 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 तिलक भाई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल को। देखो, आपने पूरा जीरो ग्राउंड से लेकर के हमेशा मुखर होकर के जिन मुद्दों को उठाने का काम किया, आपके आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद। और इससे अच्छी बात यह है कि इतनी प्रमुखता से मैं सभी में बैठ रहा हूँ, देख रहा हूँ, कोई इधर जाता है कोई उधर जाता है, लेकिन तिलक भाई आप बिल्कुल सीधे रास्ते पे जाते हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दूसरी बात, हमने बताया था आपको आपके चैनल के माध्यम से, सरकार हमारी गठबंधन की बनेगी। देखिए, हम भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के अट्ठारह महीने के बाद हम जब विपक्ष में आने का काम किए तो हमने वो गांव गरीब किसान मजदूरों की जो निचले तबके के पायदान के लोग हैं, उनकी आवाज हमने बनने का काम किया और बनने के बाद हम बीजेपी के कमियों को बताने का काम किया। भारतीय जनता पार्टी हमारी दुश्मन नहीं है, लेकिन इनकी नीतियां इतनी खतरनाक है।
नहीं नहीं नहीं, ये ये बड़ी खबर है, आप समझ रहे हैं, ये मेरे को लगता है अब तक की सबसे बड़ी खबर है। अगर डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य पीछे चल रहे हैं तो इसका एक बहुत बड़ा संकेत और संदेश हो सकता है, लेकिन ये पोस्टल बैलेट्स है। मैं फिर से ये बात कह रहा हूं, अभी भी हवा में तीर छोड़े जा रहे हैं।
नहीं,
ये अखिलेश यादव का ट्वीट, एक सेकंड, इम्तिहान बाकी है, अभी हौसलों का वक्त आ गया है, अब फैसलों का मतगणना केंद्रों पर दिन रात सतर्क और सचेत रूप से सक्रिय रहने के लिए सपा गठबंधन के हर एक कार्यकर्ता, समर्थक, नेतागण, पदाधिकारी और शुभचिंतकों को हृदय से धन्यवाद। लोकतंत्र के सिपाही जीत का प्रमाण पत्र लेकर ही लौटे, जीत का प्रमाण पत्र लेकर ही लौटे। इसलिए कह रहा हूं भार्गव जी, पिक्चर अभी बाकी है।
देखिए देखिए
ये हवा में तीर एक महान अनुभव अभी मैं देख रहा हूं कि चार सौ चार सौ तीन सीटों पर दिखा रहे हैं कि रुझान आ गए हैं, रुझान आ गए हैं।
नहीं नहीं देखिए देखिए तिलक भाई, हमने कहा ना है, आजकल इस देश में गोदी मीडिया का एक ट्रेंड चल गया है।
सर छोड़िए कौन गोद में है कौन नहीं है, छोड़िए उस बात को। मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि उम्मीद है कि नहीं अभी?
नहीं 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 सर सर मैंने मैं मैंने मेरी हमें पूरी उम्मीद है। हम जिस मुद्दों पे देखो तिलक भाई, हम गांव गरीब किसान के मुद्दों पे गए हैं और हमने बताने का जनता का काम किया है।
हम्म
और आप इसी प्रदेश में देख लीजिए तरह तरह की यातनाएं, छात्रों के साथ किस तरह उनको नौकरी ना मिलना और बाबा की पुलिस लठ मारना।
गोरखपुर से एक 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 सेकंड एक सेकंड, गोरखपुर से योगी आदित्यनाथ आगे चल रहे हैं, गोरखपुर से योगी आदित्यनाथ आगे चल रहे हैं। ये बड़ी खबर आ रही है इस वक्त की, गोरखपुर से योगी आदित्यनाथ आगे चल रहे हैं। वहां पर ग्राउंड जीरो पर जो हम देखकर आए, मैं उसी के मुताबिक बता रहा हूं, ये नतीजा एक तरफा होगा। अब दयाराम भार्गव, मैं आपके पास आऊं, लेकिन उससे पहले सुभाष मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। सुभाष, देहरादून की मैं बात करूं, कहां कहां दिलचस्प मुकाबले देखने को मिल सकते हैं, या ये मानूं कि दस की दस सीटों पर दिलचस्प मुकाबले होने जा रहे हैं? सुभाष अनम्यूट।
राजधानी देहरादून की तीन सीटों पर पोस्टल बैलेट की गिनती पूरी हो चुकी है और उन पर ई वी एम की गिनती शुरू हो चुकी है। वहीं अगर मैं अब अब रुझान की बात करूं तो कांग्रेस के आर्येंद्र शर्मा सहसपुर सीट से लगभग सत्रह सौ वोटों से आगे चल रहे हैं, यानी कि ये साफ है कि कांग्रेस कहीं ना कहीं बड़ी लीड बनाती हुई
हम्म
भाई बिजी हूँ मैं अभी।
सहसपुर में नजर आ रही है।
लाइव लाइव हूँ, लाइव।
इसके साथ ही अगर मैं बात करूं कि अगर कैंट विधानसभा सीट की अगर बात करूं राजधानी देहरादून की, तो उस
आप कहाँ पे हो?
हम्म
सीट पर सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है कि बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं वो लगभग एक हजार वोटों से आगे चल रही हैं।
मैं
और इसके साथ ही विकास नगर अगर विधानसभा की बात की जाए तो वहां भी बीजेपी लगभग पिचहत्तर विधानसभा सीटों से आगे चल रही है।
मैं अभी लाइव हूँ एक्चुअली, तो अभी बात नहीं कर पाऊंगा, बाकी आदेश करिए।
जी
ओके, ग्राउंड जीरो से जो खबर मेरे पास आ रही है, खबर ये आ रही है कि बिशन सिंह चुफाल आगे चल रहे हैं इस वक्त। आपके पास कुछ अपडेट सुभाष? बिशन सिंह चुफाल।
जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि अब ये कहा जा सकता है कि बैलेट पेपर के जो रुझान है वो धीरे धीरे सामने आने लगे हैं और ये कहा जा सकता है कि ये केवल बीजेपी के पक्ष में नहीं बल्कि कांग्रेस के पक्ष में भी नजर आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से कांग्रेस के सहसपुर के प्रत्याशी आर्येंद्र शर्मा लगभग सत्रह सौ वोटों से बैलेट पेपर में आगे निकल गए हैं, तो ये।